नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhtotke चैनल पर आप सबका एक बार फिर से। आज की वीडियो में हम जानेंगे लौंग के कुछ उपाय, लौंग के कुछ टोटके जो आपके काम को बना सकते हैं, आपकी सेहत को ठीक रख सकते हैं, आपके परिवार में प्रेम बढ़ा सकते हैं, आपका धन बढ़ा सकते हैं। यानी ऐसी बातें होने वाली हैं जो आपके लिए ज़रूर लाभदायी होंगी। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही शेयर भी कर दीजिएगा नोटिफिकेशन बेल को ऑन करते हुए, ताकि आपको सभी जानकारी मिलती रहे जो वीडियोज़ अपलोड होते हैं उनकी। और अगर आप चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब बटन के साथ ही ज्वाइन बटन है, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ अतिरिक्त लाभ मिलेंगे चैनल के ज़रिए। अब बढ़ते हैं सीधे अपने उपायों की तरफ और जानते हैं क्या आपको करना है। लौंग हमें आयुर्वेद में बहुत सारे तरीकों से इस्तेमाल किया जाने की विधियाँ बताता है और लौंग जो है वो स्वा-, स्वास्थ्य के लिए, सेहत के लिए जितना ज़रूरी है, माने जिस भी प्रकार से आप उसका प्रयोग कर सकते हैं, मसाले के रूप में, औषधि के रूप में आप उसका इस्तेमाल करते हैं। उसके अलावा फिर अगर हम तंत्र या ज्योतिष की तरफ चलते हैं तो फिर से लौंग अपना बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है और वहाँ पर भी लौंग से जुड़े हुए बहुत सारे उपाय आपको बताए जाएंगे। तो अगर आपका कोई काम है जो बिगड़ जाता है, बार-बार बिगड़ रहा है या फिर बिगड़ा हुआ ही है, तो आप उसको चाहते हो ठीक हो, तो आप लौंग का उपाय कर सकते हैं। तो कोई भी ऐसा काम है जिसमें सफलता चाहिए जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो उसके लिए आपको एक नींबू के ऊपर चार लौंग गाड़ देनी है और हनुमान जी का ध्यान करते हुए ओम श्री हनुमते नमः का मंत्र पढ़ना है। इक्कीस बार इसका जाप करें उस, और उस नींबू को अपने साथ लेकर के उस जगह तक जाइए, उस काम पर जाइए जो काम आप करवाना चाहते हैं, ज़रूर आपका काम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और सुबह सुबह जब आप पूजा करते हैं, आरती करते हैं, संध्या आरती करते हैं, तो आरती करते समय भी आपको लौंग का प्रयोग करना चाहिए। जब आप दिया जलाते हैं, आरती करने के लिए आप कपूर जलाते हैं, तो उस कपूर में लौंग डाल दीजिए, दो लौंग, और लौंग में फूल होना चाहिए, यानी फूल वाली लौंग डालनी है, ठीक है, इसको डाल दीजिए। ये जितने भी उपाय मैं आपको बताऊंगी इसमें लौंग जो होगी वो स्वस्थ होनी चाहिए, टूटी फूटी लौंग नहीं होनी चाहिए। लौंग जो है वो पूरी होनी चाहिए, उसका फूल उस पर लगा होना चाहिए। अगर आपने ये उपाय कर लिया कि आरती में आपने दो लौंग डाल दी और आरती आपने कर ली, तो यह आपके बिगड़े हुए कामों को तो बनाता ही है, साथ ही काम में अगर कहीं पर कठिनाई थी तो उसको भी आसान कर देता है। किसी का साथ मिल जाएगा, सहारा हो जाएगा, या आपको समय दे दिया जाएगा कि आप ऐसे कर लो, कुछ ना कुछ उसमें सहारा आपको मिल जाएगा जिससे वो काम आसान हो जाए। इसके अलावा अगर आपको किसी के दबाव में आकर के काम करना पड़ रहा है, कोई काम है जो आप करना नहीं चाहते फिर भी उसे करना पड़ रहा हो, तो उस मजबूरी से बाहर आने के लिए भी आप लौंग के उपाय का आ, कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए आपको कपूर और एक फूल वाली लौंग लेना होगा और इसको एक साथ जला करके दो तीन दिन में थोड़ा थोड़ा इसको खा लेना है। मानिए जैसे आपने एक लौंग ले ली, एक कपूर ले लिया, इसको जला दिया, जो राख हो गई, अब उस राख को दो तीन दिन में आप उसको खा लीजिए। तो जैसे आज आपने थोड़ा सा खा लिया उसमें से राख उठा के, फिर अगले दिन खा लिया, फिर अगले दिन, इस तरह से दो तीन दिन में उसको ख़त्म कर दीजिए। ठीक है? तो आपका जो ये किसी के अंडर में रह कर के बहुत दबाव में आकर के बहुत ज़्यादा पीड़ित होकर के काम करना पड़ रहा था, इससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आप और क्या काम इससे कर सकते हैं। कोई कार्य है जो रुका हुआ है, बहुत दिनों से लटका हुआ है, नहीं हो रहा, तो भगवान गणेश को याद करिए या गणेश चतुर्थी को गणेश जी का एक चित्र लेना है, इसको घर पर या दुकान पर लगा देना है। और चित्र भी कैसा लें जिसमें भगवान गणेश की सूंड दाईं ओर मुड़ी हुई हो, इन्हीं की आराधना आपको करनी है। इनके आगे लौंग और सुपारी रखिए, जब भी कहीं काम पर जाना हो तो एक लौंग वहाँ से और सुपारी को अपने साथ लेकर के जाइए, आपका काम ज़रूर सिद्ध हो जाएगा। लौंग को चूस लेना है, जो भी लौंग आप लेकर के जाते हैं, और सुपारी को वापस ला करके भगवान गणेश के सामने रख देना है। और जब भी आप जाते हैं, जब भी आप जाते हैं किसी कार्य के लिए और ये ले कर के जाते हैं तो कार्य ज़रूर होगा। और साथ ही आप ये बोलते हुए जाइए, जय गणेश काटो कलेश। ये अगर आप आ, कहते हुए सुपारी को और लौंग को अपने साथ ले जाएंगे तो काम निश्चित रूप से होना ही होना है। अगर आपका पैसा कहीं फंस रहा है या फिर पैसा आता है रुक नहीं रहा या फिर पैसे की कमी हमेशा बनी हुई है, तो आपको कच्ची घानी के तेल के दिए को जलाना है और उसमें लौंग डालना है एक, और हनुमान जी की आरती करनी है। अगर आप इसको करेंगे तो जो भी आपकी समस्या है वो दूर होगी और आपको धन लाभ होगा। एक अन्य उपाय जिसमें कि हम आपको बताएंगे शत्रुओं से छुटकारा आप कैसे पा सकते हैं लौंग का प्रयोग करके। तो यह प्रयोग आपको करना है बजरंग बाण का पाठ करते हुए। हनुमान जी को लड्डू का भोग लगाइए, पांच लौंग पूजा स्थान में आपको रखनी है और पूजा स्थान में ही रखनी है, वहीं पे आपको कपूर रखना है साथ में, और ये जो लौंग और कपूर होंगी इनको जला देना है। इसको जलाने पर एक जो राख मिल जाएगी उसको भस्म भी कहते हैं। तो इसको आपको प्रयोग करना है जब भी आप कहीं पर जाते हैं, घर से बाहर निकलते हैं और आपको शक है कि आपके शत्रु आपका काम बिगाड़ेंगे, तो आपको इस भस्म से तिलक कर लेना चाहिए और हनुमान जी का नाम लेना चाहिए और बस निकल पड़ना चाहिए अपने कार्य के लिए। आपका कार्य भी होगा और शत्रु भी आपके बिल्कुल आपसे बहुत दूर हो जाएंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करूंगा आपको जानकारी पसंद आई होगी। आप इन उपायों को करके देखेंगे, अपने जीवन में शुभता का प्रवेश होने दीजिए, खुल के रहिए, खुल कर जिए और अपने आसपास के लोगों को जितना हो सके खुश रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।